और चौकलेट खाएंगे आप मुझे बता है जो मीठा खाने के शौकीन होते हैं उनको चौकलेट पसंदा हूँ ऐसा बहुत कम देखने को मिलता है लेकिन आज आप मैं आपको बताओंगी कि चौकलेट खाने के साथ-साथ आप कैसे यूज़ कर सकते हैं और यह जो वीडियो ह है वह आप अंत तक देखीगा क्योंकि यह वीडियो बहुत जादा यूसुल होने वाला है सिर्फ और जिर्फ आपके लिए लेकिन वीडियो देखने से पहले आपको बता दूं कि आप हमारे चानल को जरूर सब्सक्राइब कीजेगा और वीडियो जब आप अंत तक देख करेंगे पसंद आए तो लाइक कीजेगा और हां कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आप किस तरह के और वीडियो देखना चाहेंगे बिजनस से रिलेटिद तो चलिए आज चॉकलेट खाएंगे भी खिलाएंगे भी और हां बिजनस भी बताएंगे तो चॉकलेट खाने के ़ fishermen हैं अन लोगों को पता ही होगा कि चॉकलेट के कितने सारे ब्रांड्स हैं और कुछ लोग तो ऐसे हैं जो स्पेशली चॉकलेटost abroad से हैं कि भाइग मुझे यह चॉकलेट बहुत पसंद है और वे नहीं यह चॉकलेट लेत्त आना आपको आज बताते हैं कि किस तरह से आप चॉकलेट का बिजनस शुरू कर सकते हैं और मुनाफ़ा भी कमा सकते हैं। ब्रैंड के नाम से चॉकलेट खरीदने वाला भी आज हो में चॉकलेट की मांग करने लगा है। चौकलेट की बढ़ती हुई मांग को देखते हुए, चौकलेट मेकिंग शुरू कर आप छूता सा इन्वेस्टमेंट करके आसारी से अपना बिजनश शुरू कर सकते हैं। शुरू में आप कंपूंजी में इसकी शुरुआत करके मांग बढ़ने पर इसका विस्तार कर सकते हैं। हर रोज 1000 चॉकलिट तयार करने के लिए किन-किन चीजों की जरूरत होगी, आईए इसके बारे में आपको बताते हैं। मशीन और आवश्रक सामगरी पर खर्च। डबल बॉइलर का एक बरतन जिसकी कीमत है 550 रुपे। बॉइलर के अलावा आपको जुरूरत पड़ेगी इसकी यह मोल्ड चॉकलिट इसमें अलग लग शेफ्स बनी हुई हैं जुसमें आप चॉकलिट बना सकते हैं। और यह मैंने कहीं दूर से नहीं लिया है, नहीं मैंने कहीं से मंगवाया है, यह मैंने अपने आसपास एक दुकान है, बर्तन की दुकान वहीं से लिया है, और यह जो मोल्ड है यह अलग-लग तरीके खरूते हैं, मेरे पास जो मोल्ड है, मेरे घर पर जो मोल्ड है वो का मॉल्ड कहते हैं अलग-णग प्लास्टिक के मॉल्ड पी आते हैं तो आप वो भी खरीद सकते हैं इसकी कीमत आपको बता देते हैं कि आपको कितने का यह मॉल्ड पटता है हर मोल्ड की कीमट है 20 रूपे इस तरह के कि आपको कम से कम 10 मॉलड चाहिए, tworiant होगी रैपर्स की बाजार में चॉकलेट के रंगीन रैपर्स आसानी से मिल जाते हैं और 300 रैपर्स के एक पैकेट की कीमत है 7 रुपए चॉकलेट सेट करने के बाद उसकी कीमत 5,499 रूपए से शुरू होती है तो बेसिकली चॉकलेट बिजनस के लिए कुल मिला कर 10,000 का इंवेस्टमेंट करने की ज़रूरत होती है थोड़े बड़े लेवल पर स्टार्ट करने के लिए थोड़ा ज़ादा इंवेस्टमेंट करना हुगा और आटमेटिक या सेमी आटमेटिक मशीन भी बाजार में आसानी से उपलब्ध हो जाती है कीमत 3,000 रुपए जगा की और workers के खर्चे की बात कर लेते हैं अगर जगा की बात करें तो अगर आपका घर बड़ा है तो आप असानी से घर में ही machines लगवा सकते हैं लेकिन अगर आप शुरुआत में ये बिजनर शुरू कर रहे हैं, तो आप अराम से किसी छोटे से कमरे में भी शुरुआत कर सकते हैं. क्योंकि ये मेरा personal experience है, मैं भी घर में चॉकलेट्स बना लेती हूँ और उसके लिए मुझे कोई भी setup लगवाने की जरूरत नहीं पड़ी है, सिरफ मैंने बाजार से चॉकलेट कमपाउंट्स खरीदे और मॉल्ड्स खरीदे हैं, जिसके बाद चॉकलेट आप आसानी से कुच अब raw material की बात कर लेते हैं, परड़े चॉकलेट बनाने के लिए 10 किलो डाक चॉकलेट की जरूरत होगी, और 1 किलो डाक चॉकलेट 180 रूपे की आती है, मतलब आपका परड़े 180 गुणा 10, 1800 रूपे का खर्चा होगा, इसके अलावा परड़े 1000 चॉकलेट के लिए 5 किलो मिल चॉकलेट की जरूरत होगी, और 1 किलो मिल्क चॉकलेट 240 रूपे की आती है, मतलब परड़े मिल्क चॉकलेट का खर्च 240 गुणा 5 यानि की 1200 रूपे होगा, वहीं परड़े गरेलू गैस का खर्च 15 रूपे तक आएगा, तो overall raw material के लिए आपको परड़े 3,015 रूपे खर् होनी चाहिए, किसी भी product को आपको market में उतारना है और उसको अच्छे से बेशना है, तो सबसे जादा important factor है उसकी marketing, तो चलिए आपको बताते हैं कि इसकी marketing कैसे आप कर सकते हैं, उत्पादन की बिक्री पर ही नफा यानि profit में भर रहता है, इसलिए जितनी अधिक बिक्री हो ये अपनी अलग marketing strategy हो, जिससे आप अपनी अलग पहचान बनाने में काम्याब हों, इसे फुटकर वेपारियों के पास बेशनी के लिए रखा जा सकता है, इसलिए आपको अपने product की पहचान खरानी होगी, mall culture में बड़ी मजबूती से अपने pair metro cities जैसे Mumbai, Delhi, Bangalore, आदी बड जैसी social site के द्वारा भी अपने product के marketing कर सकते हैं, उतपादन और कीमत, प्राते विन चॉकलेट उतपादन 1000, फुटकर में चॉकलेट की कीमत 6 रुपए, एक चॉकलेट की कीमत 10 रुपए, फुटकर वेपार करने वालों को मिलने वाला profit 4 रुपए, अब बारी आती है लगू अवश्य कच्चा माल प्रती दिन जाग चॉकलेट 10 किलो गुणा 180 रुपए, यानि की 1800 रुपए, मिल्क चॉकलेट 5 किलो गुणा 240 रुपए, यानि की 1200 रुपए, गैस तकरीबन 15 रुपए, चॉकलेट रैपर्स 200 रुपए, फुिस्टर्स 67 रुपए, कुल खर्च 3,282 र करते हैं, कच्चा माल 82,050 रुपए, करमचारी वेतन 25,000, प्रशास्की खर्च 1,000 रुपए, 25 दिनों में कुल उत्पादन 1000 गुणा 25 यानि की 25,000 रुपए, हर महीने चॉकलेट की बिक्री से होने वाला लाब जैसे की एक होलसिल चॉकलेट की केमत 6 रुपए, तो 25,000 गु चॉकलेट के लिए जरूरी सामगरी ऑनलाइन भी उपलब्थ है, इसके लिए आप इन वेबसाइट की मदद ले सकते हैं, इनके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिये गया है, बिजनस के लिए पूझी की जरूरत होती ही है, जदि पूझी ना हो तो आप ब तो देखा आपने चॉकलेट खाने के साथ साथ और भी उप्योग में लाई जा सकती है, आप इससे पैसा भी कमा सकते हैं, और सबसे अच्छी बात है कि आप इसका बिजनस जो है वो अपने घर से शुरू कर सकते हैं, यानि कि आप अगर इसको घर से शुरू करते हैं, अप अपने आज पडोस को अपने बिजनस के बारे में बता सकते हैं और क्यूंकि अप तयोहार का सीजन आ रहा है, दिवाली आ रही है ऐसे कई तयोहार आ रहे हैं जब लोग एक दूसरे के घर में कुछ मीठा लेकर जाते हैं तो मिठाईयों की बजाए अगर आप घर में चौकलेट्स बनाते हैं तो आपके पास लोग आएंगे और वो आपके चौकलेट्स भी खरी देंगे तो ऐसे आप मार्केटिंग भी कर सकती हैं आने वाले दिनों में क्योंकि तोहार आ रहे हैं और अपने चौकलेट्स का बिजनस जो है वो घर से भी शुरू कर सकती हैं तो जैसा कि मैंने वीडियो के शुरूआत में कहा था कि अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कीजेगा एक बाद फिर से कहती हूँ बेल आइकाउन का बटन भी जरूर दबाईएगा तमाम अप्डेट्स के लिए सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा हमारा चानल नमस्कार आपके बिजनस का सच्चा साथी